हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। तो आज हम करेंगे I botany क्लास, जो कि है वनस्पति शास्त्र। तो I botany क्लास जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जो I botany क्लास है इसके अंदर जो है विभिन्न प्रकार की वनस्पतियों के प्राकृतिक वर्गों का अध्ययन किया जाता है तथा इन वनस्पतियों की संरचना, इनकी शारीरिक क्रिया, इनका विकास क्रम और इनके विभिन्न अवयवों आदि का अध्ययन किया जाता है। तो आइए देखते हैं इसका पक्ष परिसूत्र, जो कि I botany क्लास से स्टार्ट है, P comma P two colon E come to P, ये इसका पक्ष परिसूत्र है। जिसके बाद इसके परिसूत्र का विश्लेषण करते हैं तो जो एक नंबर है वो है cryptogamia. Cryptogamia means non flowering plant भी बोलते हैं इसे। एक नंबर जो है इसके अंतर्गत जो अवयव आएंगे वो नॉन फ्लोवरिंग प्लांट के आएंगे। और जैसा कि नीचे जब चलते हैं हम, जो पाँच नंबर है उसको फेलेरोगेमिया या फिर फ्लोवरिंग प्लांट कहेंगे। इसके अंदर जो भी आएंगे वो फ्लोवरिंग प्लांट के आगे सब डिवीजन आएंगे। जो एक number non flowering plant means पुष्प रहित या पुष्पहीन वनस्पति है, उसके अंतर्गत दो से लेके चार तक अपन कर सकते हैं। जो पुष्पहीन वनस्पति आएगी वो आएगी। उसके बाद में जो वो पाँच नंबर है उसके जो आगे सब डिवीजन है वो छः से लेके आठ तक जाएंगे। छः से लेके अपना आठ तक लास्ट तक चलेगा। जो ये आठ का है, ये आठ का सारा देखेंगे यहाँ तक लास्ट एट तक। और उसके बाद में जो नाइन्टी फाइव है, नॉन जो नाइन्टी फाइव है इकोलॉजिकल ग्रुप, तो इकोलॉजिकल ग्रुप के अंदर क्या दिया हुआ है, same as in G biology with the following additional, means ये भी यूज़ होंगे इसमें, और इसके अंतर इसके अंतर्गत और क्या यूज़ होगा, जो जी बायोलॉजी है उसका जो इकोलॉजिकल ग्रुप है वो यूज़ होगा। इसका आप एग्जाम्पल करके देखेंगे तो ज़्यादा समझ आएगा। तो अभी एक बार एग्जाम्पल करते हैं फिर देखते हैं, समझते हैं इसको। तो फ्रेंड देखिए जो अपना पहला क्वेश्चन है वो है नॉन फ्लावरिंग प्लांट। तो नॉन फ्लावरिंग प्लांट, प्लांट से मीन्स I botany की क्लास है, तो कोलन के अंदर देखेंगे नॉन फ्लावरिंग प्लांट का नंबर, तो सीधा सीधा हमको मिलता है एक नंबर पे नॉन फ्लावरिंग प्लांट। तो इससे पहले क्या होगा, मेन क्लास, मेन क्लास के बाद फोसाई पी का एक लग जाएगा। तो इसका आंसर क्या लिखेंगे, इसका आंसर लिखेंगे I आई के बाद वन, ये इसका आंसर हो गया। और इसको वन ना लिख के आई भी लिख सकते हैं, तो दोनों ही इसके आंसर सही होंगे, I one या फिर आई। अब देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है डेजर्ट प्लांट। तो प्लांट से अपन को पता लग रहा है कि ये आई क्लास में आएगा। उसके बाद डेजर्ट देखेंगे, तो मैंने अभी आपको बताया था डेजर्ट जो है वो इस क्लास के अंदर अपने को नहीं मिलेगा। तो इसे देखने के लिए पी के अंदर जब अपन 95 पे जाएंगे तो इकोलॉजिकल ग्रुप के अंदर जी बायोलॉजी का यूज़ अपने को दिया हुआ है। अब इसको अपन पीछे डिक्शनरी के अंदर भी देख सकते हैं, जो डेजर्ट है वो अपने को जी बायोलॉजी में मिलेगा, तो इसको वहाँ से भी देख सकते हैं और जी बायोलॉजी के अंदर जाके भी अपन इसको ढूंढ सकते हैं। तो जी बायोलॉजी का जो 95 है वो अभी अपन देखेंगे। तो हम अब जी बायोलॉजी की क्लास के अंदर आ गए हैं। तो इसके अंदर फोसाई पी के अंदर अपन नीचे चलेंगे तो 95 पे इकोलॉजिकल ग्रुप आपको दिख रहा होगा। तो इकोलॉजिकल ग्रुप के जब नीचे जाएंगे तो नीचे देखें ये डेजर्ट, डेजर्ट मिल रहा है अपने को, तो इसका नंबर है 95121। तो ये सेम का सेम अपन आई के बाद इसको उतार देंगे, 95121, ये इसका आंसर हो गया। अब अपन इसमें नेक्स्ट पी टू, अ, पक्ष देखते हैं, पी टू फोसाई देखते हैं। तो इसके अंदर क्या है कि जब इसको देखते हैं तो, अ, इसके अंदर, अ, पक्ष में वनस्पतियों के अवयवों का भाग जो है उसका उल्लेख किया गया है। जैसे वन टू पे देखें टिश्यू है, वन थ्री पे देखें रूट है, तो वन सिक्स पे देखें फुल ओवर है, वन सिक्स पे फुल ओवर है। तो इसी प्रकार जो <clears throat> इसमें दिए गए हैं। और बाकी का क्या लिखा हुआ है नीचे एक लाइन देखें, for the functional system of organ the foci two to eight in P of L medicine are to be used as far as applicable. इसका कहने का क्या मतलब है कि जो एल मेडिसिन के पी पक्ष के दो से आठ एकलों से प्राप्त की जाती जो संख्या है वो यहाँ यूज़ करनी। जो एल मेडिसिन के पी पक्ष में है दो से लेके आठ तक अपन यहाँ पे उसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसको कैसे यूज़ करेंगे इसका भी एक एग्जांपल करके देखते हैं तो ज़्यादा समझ आएगा। चलिए एग्जांपल करें।
जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है बार्क ऑफ फ्लावरिंग प्लांट। ये बार्क का मतलब होता है skin, skin of flowering plant. और फ्लावरिंग प्लांट से अपन को पता लग रहा है कि ये जो क्लास है वो I botany की क्लास है। और फ्लावरिंग का क्या लगाएंगे अभी अपन कॉलम के अंदर चेक करते हैं फ्लावरिंग का क्या होगा। हाँ, जो botany क्लास है उसकी पी के अंदर देखेंगे, पी के अंदर जब नीचे आएंगे तो पाँच नंबर पे फ्लावरिंग प्लांट, तो इसका ये आई के बाद पी को यूज़ करते हैं डायरेक्ट, तो आई के बाद फाइव लगा देंगे, तो आई के बाद फाइव। अब ये बार्क है या स्किन है ये अपन को एल मेडिसिन की क्लास के अंदर मिलेगा। तो पहले तो इंस्ट्रक्शन देखेंगे इसके अंदर कि एल मेडिसिन की क्लास में कहाँ से जाना अपने को। तो पी टू के अंदर अपने को पी टू, पी टू से पहले कोमा लगेगा, कोमा के बाद दो से लेके आठ के बीच में अपन ढूंढेंगे कहाँ पे अपने को स्किन मिलता है। चलिए चलें एल मेडिसिन क्लास में। तो एल मेडिसिन क्लास में अपन पहुंच चुके हैं। तो इसमें फोसाई पी के अंदर अपन स्किन ढूंढेंगे, तो स्किन अपन को मिलता है एट सेवन पे। ये देखिए स्किन, स्किन और बार्क लिखा हुआ है ना, तो ये है एट सेवन, इसके आगे आप लिख भी सकते हैं। तो कोमा लगा के अपन पी टू के अंदर एट सेवन लगा देंगे। तो इसके बाद में क्या लिखेंगे, I five comma eight seven, ये इसका आंसर। नेक्स्ट जब इसकी हम एनर्जी देखते हैं यानी फोसाई ई कम टू पी, तो इसके अंदर क्या दिया हुआ है, इसके अंदर लिखा हुआ है as an G biology with additional following eight. ये जो एट नंबर है इसको यूज़ करना है और इसके बाद जो सारी जी बायोलॉजी की ई कम टू पी है उसको यूज़ करना है यहाँ पे। तो इसका भी एग्जाम्पल करके देख लेते हैं कैसे यूज़ होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है इकोलॉजी ऑफ फंगी। तो इसके अंदर अपने को फंगी से पता लग रहा है I botany क्लास है, तो मैं दिखा भी देता हूँ आपको ये कहाँ पे मिलेगा आपको। हम्म, I botany की क्लास के अंदर फोसाई पी के अंदर टू थ्री पे फंगी मिलेगा। तो आई, आई के बाद पी का लगा देंगे टू थ्री, तो आई, आई के बाद टू थ्री फंगी का आ गया। अब इकोलॉजी, इकोलॉजी ढूंढेंगे तो एनर्जी के अंदर अपने को नहीं मिलेगा, तो इसका क्या करना है अपने को कोलन लगा के उसके बाद में रूल देखते हैं क्या रूल है। जो ई कम टू पी है वो जी बायोलॉजी से अपने को लानी है, तो जी बायोलॉजी क्लास निकालेंगे। तो अपन आ चुके हैं बायोलॉजी क्लास में। बायोलॉजी की क्लास के अंदर अपने को ढूंढना है इकोलॉजी, तो ई कम टू पी के अंदर ढूंढना है अपने को। ई कम टू पी में देखा तो जब आगे जाएंगे तो इकोलॉजी पाँच पे मिलेगा। तो ये सेम एज सेम अपने को वहाँ यूज़ करना है, तो इसका फाइव नंबर अपन आगे उतार देंगे। तो ये इसका आंसर हुआ। अब हमने जब जी बायोलॉजी की क्लास की थी तो इसकी जो ई कम टू पी थी यूज़ करते थे, उसके अंदर एक रूल था कि जो थ्री थ्री है, थ्री थ्री में एक रूल था, जब मेटाबॉलिज्म की यूज़ करते हैं तो इसके साथ कोई भी केमिकल का नेम आता है तो उसको ई केमिस्ट्री के पी से लाते हैं, उसको सेमी कोलन लगा के टू एम के साथ जोड़ा जाता है। इसका एक एग्जांपल, अब क्योंकि अपन टू ई कम टू पी इसका यूज़ कर रहे हैं तो इसके साथ I botany में ये यूज़ हो रहा है तो ये रूल यहाँ भी लागू होगा। तो इसका एक एग्जांपल देखते हैं कि जिसके अंदर केमिकल का नेम भी हो और प्लांट से रिलेटेड भी हो और उसमें जी बायोलॉजी का वर्ड भी आता हो, तो तीनों का एक साथ यूज़ करके देखिए तो कैसे क्वेश्चन होगा देखें। जो लास्ट क्वेश्चन है वो है nitrogen metabolism in plant. Plant से अपने को पता लग गया कि I botany की क्लास से प्लांट का आई लग गया। उसके बाद में अब अपन को इसके अंदर ना तो मेटाबॉलिज्म मिलेगा ना नाइट्रोजन मिलेगा। नाइट्रोजन तो अपन को केमिस्ट्री वाली क्लास में मिलेगा, तो मेटाबॉलिज्म अपने को बायोलॉजी की क्लास में मिलेगा। तो सबसे पहले आई लग गया मेन क्लास, अब फोसाई पी तो है नहीं कुछ, उसके बाद में कोलन लग जाएगा। कोलन के बाद में सीधा अपन चलेंगे इस कोलन के थ्रू जो ई कम टू पी है उसके अंदर जी बायोलॉजी यूज़ करनी है, तो जी बायोलॉजी की क्लास में चलेंगे। जी बायोलॉजी की क्लास में आए तो मेटाबॉलिज्म किस पे मिला, थ्री थ्री, तो एज it is अपन थ्री थ्री इसका पहले यूज़ कर लेंगे, थ्री थ्री। अब इसमें सेमी कोलन लगा देंगे, सेमी कोलन क्योंकि टू एम यूज़ करना है तो नाइट्रोजन नाइट्रोजन अपन को केमिस्ट्री की क्लास में मिलेगा, तो जो नाइट्रोजन है वो अपन को ई केमिस्ट्री की क्लास में मिलेगा। तो नाइट्रोजन का नंबर अपन को मिलेगा, ये देखिए डेढ़ सौ पे नाइट्रोजन, तो as it is semi colon लगा के डेढ़ सौ लगा देंगे, तो सेमी कोलन उसके बाद डेढ़ सौ। ये हो गया कॉम्प्लिकेटेड एग्जांपल जिसमें I botany plus G biology और सी केमिस्ट्री ई केमिस्ट्री का यूज़ हुआ है, तीनों का यूज़ एक साथ हुआ है, तो इसका ये एग्जांपल आ गया। I hope आपको ये क्लास समझ आई होगी। अगर कुछ डाउट है तो आप दोबारा मेरे से पूछ सकते हैं। क्लास देखने के लिए धन्यवाद, thank you.